दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सामान्य ज्ञान के यानी जीके के प्रैक्टिस सेट टू के बारे में, ठीक है। तो ये प्रैक्टिस सेट टू हम सोल्व करेंगे। इससे पहले हमने जो पहला प्रैक्टिस सेट था वो सोल्व किया है, और ये जो आपका क्वेश्चन पेपर है 2017 में पूछा गया था, और तीन से चार वीडियो में और मैं आपको लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर करा दूंगा। फिर उसके बाद हम एडवांस लेवल के, मॉडरेट लेवल के question paper भी सोल्व करेंगे, ठीक है, आपकी प्रैक्टिस के लिए। और इसमें कुछ कुछ जानकारी मैं आपको देता हुआ चलूँगा जो कि मुझे लगेगा कि आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए। और इसका जो पीडीएफ है, ये पीडीएफ आप telegram channel से डाउनलोड कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना। दूसरी बात देखिए, आपको ना मैं आज आपको वीडियो पर एम देता हूँ, आपको लाइक के एम, ठीक है, हंड्रेड आपको लाइक करने हैं आज, ठीक है, इस वीडियो पर आपको हंड्रेड लाइक करने हैं, ठीक है, एक या दो दिन के अंदर अंदर हंड्रेड लाइक इसमें हो जानी चाहिए, ओके। तो ये आज मैंने पहली बार एम रखा है। दूसरी बात कि अगर आपको देखिए, आपको कमेंट ज़रूर करके बताना है कि ये वीडियो अगर अच्छा लगा, ये सेशन आपका, ये सीरीज़ अच्छी लगी तो आप कमेंट करके बताइए कैसी लगी। अच्छी लगी तो अच्छी बताइए, ख़राब लगी तो ख़राब बताइए, मतलब जो भी आपके पॉइंट ऑफ व्यू से कैसी है तो ये आप कमेंट करके बताना है। अच्छी हो तो आप अच्छी बताएंगे, बेकार हो तो बेकार, लेकिन आपको कमेंट करके ज़रूर बताना है। इससे थोड़ा सा आ, मतलब मुझे लगता है कि हाँ मैं सही दिशा में आपको पढ़ा रहा हूँ, या आप जो आप इसको पढ़ना पसंद कर रहे हैं कि नहीं, ठीक है। तो ये तो केवल प्रैक्टिस के लिए है, आ, मतलब तो ये आप अपने हिसाब से बता सकते हो, ठीक है। और टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर लेना पीडीएफ और वहाँ पर इसको ज्वाइन भी कर लेना। अब चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो थोड़ा सा अगर आपको स्पीड कम लगे तो आप, मैं बताता हूँ आपको कि स्पीड बढ़ा करके आप देख सकते हैं। चलिए अब मैं यहाँ पे एक क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट कर रहा हूँ। लिखा हुआ है, किसी भी देश के आर्थिक विकास का सबसे अच्छा सूचक है, यानी अगर हमें किसी देश का आर्थिक विकास जानना हो, उसका आर्थिक विकास, इकोनॉमिक इकोनॉमिक ग्रोथ अगर हमें जाननी हो तो सबसे अच्छा सूचक क्या है, हमें क्या उस देश के बारे में जानना चाहिए। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, प्रति व्यक्ति आय, कि उस देश की प्रति व्यक्ति आय कितनी है, इससे उस देश के आर्थिक विकास का पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए। और ये क्वेश्चन एक आध बार और पूछा जा चुका है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट है अंत्योदय अन्न योजना यानी ए ए वाई की शुरुआत निम्नलिखित में से किस वर्ष की गई थी? तो ये एक योजना थी, योजनाओं से क्वेश्चन तो पूछे जाते ही हैं, तो इसलिए योजनाओं पर आप फोकस करना, मतलब ध्यान दे, फोकस आपको हर चीज़ पे करना है, लेकिन योजनाओं से भी क्वेश्चन आते हैं तो इसको भी आपको पढ़ना है, ठीक है। तो एक योजना थी अंत्योदय अन्न योजना, ये पूछा गया है कि इसकी शुरुआत कब की गई थी, इसका आंसर आपको बताना है। तो देखिए इसकी शुरुआत हुई थी दो हज़ार, सन 2000 में। ओके, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। और 2000 में इसकी स्थापना हुई थी, यानी इसकी शुरुआत हुई थी कब? 25 दिसंबर, 25 दिसंबर 2000 में इसकी स्थापना हुई थी। और ये की थी अटल बिहारी वाजपेयी। उस टाइम पर सरकार किसकी थी? अटल बिहारी वाजपेयी की। तो उन्होंने इनको मतलब इस योजना को स्टार्ट किया था। और ये गरीब, देखिए अन्न योजना है तो गरीबों के लिए थी, ये गरीबों के लिए अन्न प्रदान कराना इसका मकसद था इस योजना का, ठीक है। तो इसका ये आपको पता होना चाहिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है निम्न, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही है? ये जो क्वेश्चन लिखा हुआ है पंचवर्षीय योजनाओं से रिलेटेड है कि कौन सी पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित थी, ये यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है। इसका आंसर आपको बताना है। तीन चीज़ें दी गई हैं, तीन आपको कह सकते हैं कथन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है। मैं थोड़ा और ऊपर कर देता हूँ यहाँ पर, ठीक है। अब आपको तीनों चीज़ें चमक रही होगी, पहला, दूसरा, तीसरा। और यहाँ जो ऑप्शन है मैं थोड़ा और ऊपर कर देता हूँ ताकि आपको दिखे पूरा। चलिए अब आपको दिख रहा होगा पहला, दूसरा और एक है यहाँ पर तीसरा। तीन यहाँ पर कथन दिए गए हैं और यहाँ आपको बताना है इन ऑप्शन में से कि कौन सा इनमें से सही है, ठीक है। पहला देखते हैं प्रथम पंचवर्षीय योजना, ये जो पीसी महा पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी, क्या ये बात सही है या गलत है? बिल्कुल राइट। पहली जो पंचवर्षीय योजना थी वो पीसी महालनोबिस मॉडल पर आधारित थी। और देखिए पंचवर्षीय योजनाओं से क्वेश्चन बनता ही है एक, तो ये आपको पूरी डिटेल में अच्छे से पढ़ना है। और दूसरा है द्वितीय पंचवर्षीय योजना, द्वितीय पंचवर्षीय योजना हारू डोमर मॉडल पर आधारित थी, बिल्कुल ये बात भी सही है। तो पहला सही हो गया हमारा, दूसरा सही है। तीसरा देखते हैं, तृतीय पंचवर्षीय योजना गाडगिल योजना के मॉडल पर आधारित थी, नहीं, ये आपका गलत रहेगा, केवल पहला और दूसरा ही सही है, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। अब देख लेते हैं तीसरी पंचवर्षीय योजना जो है किस मॉडल पर आधारित थी, तो इसका आंसर रहेगा गाडगिल को यहाँ से हटा देंगे। एक व्यक्ति थे एक मॉडल था हेराड डोमर, ठीक है, हेराड डोमर, हेराड डोमर मॉडल पर यह आधारित थी तीसरी पंचवर्षीय योजना। तो इसका राइट आंसर, हमारा आंसर हो जाएगा सी। और साथ में आपको मैंने तीसरी पंचवर्षीय योजना के बारे में भी बता दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, डैश दिया हुआ है यहाँ पर, एक भुगतान है जो सरकार किसी उत्पाद को किसी वस्तु के बाजार मूल्य के रूप में या पूरक के रूप में देती है। तो ऐसी कौन सी चीज़ है, ऐसा कौन सा भुगतान है, ये आपको बताना है। ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर रहेगा सब्सिडी, ठीक है, इसका आंसर क्या रहेगा, सब्सिडी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारतीय संविधान की एक मुख्य विशेषता नहीं है? तो इनमें से कौन सा एक ऑप्शन है जिसमें जो भारतीय संविधान के अंतर्गत नहीं आता, उसकी विशेषता के अंतर्गत नहीं आता है? इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, अल्पतंत्र, ठीक है, ये संविधान की विशेषता नहीं है। अर्ध संघीय शक्ति का पृथक्करण, बिल्कुल संविधान में शक्ति का पृथक्करण है, ठीक है, अलग-अलग जो शक्तियाँ है वो अलग-अलग डिपार्टमेंट को दी गई है या अलग-अलग, अ, मतलब कार्यपालिका को दी गई है। और मौलिक अधिकार है, बिल्कुल ये भी विशेषताओं में आते हैं। तो ये तीनों चीज़ें आपको संविधान में की विशेषताओं में मिल जाएगी, लेकिन अल्पतंत्र यहाँ पर रॉन्ग है, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, किस भारत सरकार अधिनियम के तहत पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की मंजूरी दी गई? ठीक है, ये आपको बताना है कि भारत कौन सा ऐसा अधिनियम था जिसमें <clears throat> पहली बार विधायिका में कुछ निर्वाचित प्रतिनिधित्व की मंजूरी दी गई। ठीक है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, भारत सरकार अधिनियम 1909 जो अधिनियम था, मार्ले मिंटो सुधार, इसको दूसरे नाम से जाना जाता है, मार्ले मिंटो सुधार के नाम से भी इसको जाना जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो इस नियम के तहत जो विधायिका में निर्वाचित सदस्य जो है मतलब प्रतिनिधित्व कर सकते थे, लेकिन इस नियम से पहले ऐसा नहीं था, इस नियम के बाद ये लागू हो गया था। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। आगे है, राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? Question number 57, option number A, 1885 में। इसके बारे में बहुत सारी चीज़ें हैं, आपको पता होनी चाहिए और फिर कभी डिस्कस करेंगे, अभी हम केवल प्रैक्टिस पर ध्यान दे रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है, यदि कोई ग्राम पंचायत विघटित होती है तो कितनी अवधि के भीतर चुनाव कराए जाते हैं? ये क्वेश्चन मैंने पिछले प्रैक्टिस सेट में भी आपको बताया है और एक ही साल में दोनों जो क्वेश्चन मतलब ये एग्ज़ाम हुए थे, लेकिन अलग अलग शिफ्टों में हुए थे। यानी कहने का मतलब ये है कि जो क्वेश्चन है वो एक क्वेश्चन दूसरे शिफ्ट में भी आपको मिल जाएगा देखने की देखने को, ठीक है। तो इसका आंसर रहेगा छः माह, यानी छः महीने के भीतर ग्राम पंचायत के चुनाव कराना अनिवार्य है, अगर वहाँ पर जो चुनाव पंचायत है वो अगर विघटित हो जाती है तो, ठीक है, किसी कारण से विघटित हो गई तो वहाँ पर छः महीने के भीतर आपको चुनाव कराने बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, भारत के राष्ट्रपति पद पर निर्वाचित होने की न्यूनतम आयु सीमा क्या है? तो आयु सीमा देखिए यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, किस पद के लिए कम से कम कितनी आयु सीमा होनी चाहिए? तो राष्ट्रपति के बारे में पूछा गया है, आंसर रहेगा 35 वर्ष, ऑप्शन नंबर बी। राष्ट्रपति, देखिए एक तो राष्ट्रपति हो गए हमारे और एक हो गए उपराष्ट्रपति, ठीक है, दूसरे होते हैं राज्यपाल। तो इन तीनों की न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? इन तीनों की न्यूनतम आयु होनी चाहिए निर्वाचित होने के लिए थर्टी फाइव ईयर, ठीक है। तो पैंतीस साल आयु होनी चाहिए इनकी। और जो लोकसभा के सदस्य होते हैं, ठीक है, लोकसभा के जो सदस्य होते हैं उनकी आयु कम से कम कितनी होनी चाहिए? ट्वेंटी फाइव ईयर्स, ठीक है, यानी पच्चीस साल उनकी आयु होनी चाहिए। यानी कह सकते हैं लोकसभा का सदस्य से मतलब आप जितने भी लोकसभा के सदस्य या फिर जो प्रधानमंत्री होते हैं, ठीक है, तो प्राइम मिनिस्टर जो होते हैं उनकी आयु भी कितनी होनी चाहिए? कम से कम पच्चीस वर्ष, क्योंकि वे भी लोकसभा के सदस्य होते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ से क्वेश्चन पूछा गया है बार बार और पूछा जाता रहेगा, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? नीति निर्देशक तत्व, तो इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 36 से इक्यावन में क्या दिया गया है? नीति निर्देशक तत्व। तो ये आपको ध्यान रखना है और कम से कम आपको चार से पांच भाग पता होने चाहिए कि किस आ, मतलब कौन सा अनुच्छेद में जो कौन मतलब किस आ, कौन सा अनुच्छेद किसके अंतर्गत आता है। मतलब जैसे मैं कहता हूँ कि एक से जो चार तक अनुच्छेद है, ये बार बार क्वेश्चन रिपीट होते हैं, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। एक से जो चार तक अनुच्छेद है उसमें संघ और उसके राज्य क्षेत्रों के बारे में डिस्कस किया गया है, ठीक है। और पाँच से पाँच से लेकर के जो ग्यारह तक है, पाँच से ग्यारह तक है, उसमें नागरिकता का वर्णन किया गया है, ठीक है। फिर उसके बाद आते हैं बारह से थर्टी फाइव तक, ये है मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं मौलिक अधिकार से, ठीक है। ये आपको पूरे रटे हुए होने चाहिए। और आगे बात करते हैं छत्तीस से इक्यावन तक, जो कि क्वेश्चन में पूछा गया है, ये है नीति निर्देशक तत्व, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और एक आता है आपका, ये भाग एक हो जाएगा, ये दो, ये तीन, ये भाग चार, ठीक है। और एक आता है आपका मूल कर्तव्य, मूल कर्तव्य, ठीक है, ये है इक्यावन के ए में, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। मूल कर्तव्य आते हैं आपके इक्यावन के ए, अनुच्छेद इक्यावन के ए में आते हैं। और क्वेश्चन यहाँ से तो बनते रहते हैं, यहाँ तक तो आपको रटे हुए होने चाहिए आर्टिकल। और कुछ इंपॉर्टेंट्स आर्टिकल है टोटल, अ, सारे आर्टिकलों में, वे भी आपको पता होना चाहिए। और यहाँ तक तो आपको एक एक आर्टिकल का पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास, नेक्स्ट है हिस्ट्री से है क्वेश्चन। मोहनजोदाड़ो और हड़प्पा के अवशेष संकेत देते हैं कि ये शानदार और योजनागत अच्छी तरह से बनाई गई थी। यानी यहाँ पर बताना कि ये क्या थी, कृषि नगरें थी, धार्मिक नगरें या तटीय नगरें या फिर व्यापारिक नगरें। तो इसमें से आपको बताना है। आपने ऋतिक रोशन की मोहनजोदाड़ो मूवी भी देखी होगी, तो उसमें वे व्यापार करते हैं, तो आप कह सकते हैं कि ये क्या थी, व्यापारिक नगरी, ठीक है। मोहनजोदाड़ो यहाँ पर लिखा हुआ है, तो आपने मूवी देखी होगी ना, तो मूवी से भी काफ़ी चीज़ें सीखने को मिल जाती है, ठीक है। तो उसमें व्यापार करते हैं वे लोग, तो उससे आप गैस कर सकते हो कि ये क्या थी, व्यापारिक नगरे, ठीक है। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से पहली बार किसने बिहार के बोधगया में महाबोधि मंदिर का निर्माण करवाया था? तो इसका आंसर आपको बताना है कि किसने कराया था महाबोधि मंदिर का निर्माण, कहाँ पर, बिहार में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अशोक ने करवाया था, ठीक है। और 260 ईसा, 260 ईसा पूर्व, ठीक है, 260 ईसा पूर्व में ये इसका निर्माण कराया था बोधगया में। इतना आपको ध्यान रखना है, किसने कराया था, सम्राट अशोक ने, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है, अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत की किस संरचना या फिर स्मारक में पहली बार भवन निर्माण के इस्लामी सिद्धांतों और सजावट का प्रयोग हुआ था? यानी किस भवन निर्माण में इस्लामी निर्माण के इस्लामी सिद्धांतों और सजावट का प्रयोग हुआ था सबसे पहले? ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। इस टाइप के क्वेश्चन जो है काफ़ी बनते हैं, ठीक है, जो थोड़े से स्टूडेंट्स इग्नोर कर देते हैं, उस टाइप के क्वेश्चन आते हैं जो आपको लगता है कि यार ये तो डिफिकल्ट है और जो नॉर्मली हर बुक में नहीं मिलता, उस टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। और इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, अलाई दरवाज़ा, ठीक है, अलाई दरवाज़ा इसका आंसर रहेगा कि इसमें क्या हुआ था, सजावट की गई थी इस्लामी सिद्धांतों के आधार पर, ठीक है, तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी। और देखिए इसका जो निर्माण हुआ था, अलाई दरवाज़ा कहाँ पर है, जो कुतुब मीनार है दिल्ली में, और उसके लिए एक मस्जिद, सॉरी एक मस्जिद के लिए ये कुतुब मीनार बनाई थी, बनाई गई थी। उस मस्जिद का नाम था कुब्बत उल इस्लाम मस्जिद, ठीक है, कुब्बत उस उल इस्लाम मस्जिद की अजान देने के लिए क्या बनाई गई थी, कुतुब मीनार का निर्माण किया गया था। और वहीं पर क्या है, अलाई दरवाज़ा, इसी में सबसे पहले इस्लाम, इस्लामी सिद्धांतों के आधार पर सजावट इसकी हुई थी, ठीक है। और जो ये है किसने बनाया था, ठीक है, ये भी पूछा जा सकता है कि किसने बनाया था, तो ये अलाउद्दीन खिलजी, आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। और इतनी बातें आपको ध्यान रखनी है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हमारे पास ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब के बीच प्लासी की लड़ाई कब, आ, लड़ाई कब हुई थी, तो ये पूछा गया है, ठीक है। प्लासी का युद्ध कब हुआ था, किस किस के बीच हुआ था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया और बंगाल के नवाब के बीच, और ये हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में। कब हुआ था, सत्रह सौ सत्तावन, और इसकी डेट थी तेईस जून सन सत्रह सौ सत्तावन। ये आपको पूरा पता होना चाहिए कि प्लासी का युद्ध हुआ था तेईस जून सन सत्रह सौ सत्तावन, और ईस्ट इंडिया कंपनी जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थी इसकी तरफ से नेतृत्व कर रहे थे रॉबर्ट क्लाइव, और जो बंगाल के नवाब थे ये भी आपको पता होना चाहिए, बंगाल के नवाब थे सिराज उद दौला, ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। बंगाल के नवाब थे उस टाइम पर सिराज उद दौला, और ईस्ट इंडिया के थे आपके रॉबर्ट क्लाइव, ठीक है, नेतृत्व कर रहे थे। और आपको पता होना चाहिए ये भी कि इसमें किसकी विजय हुई थी, ईस्ट इंडिया कंपनी की। किसकी विजय हुई थी इस युद्ध में, ईस्ट इंडिया कंपनी की यहाँ पर विजय हुई थी। और यहीं से ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन की, यहीं से ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन की क्या हुई? स्थापना, ठीक है। यहीं से उनके पैर मजबूत हो गए और उन्होंने शासन करना यहीं से, यहीं से शासन करने के जो उनके मतलब शासन की स्थापना यहीं से हो गई थी। तो इसका आंसर क्या था? Option number C. चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक लोहा खनिज नहीं है? लोहा खनिज नहीं है मतलब लोहा खनिज का मतलब है कि इनमें से ऐसी कौन सी चीज़ में जिसमें थोड़ा बहुत भी लोहा नहीं। देखिए लोहा खनिज मतलब एक ऐसी धातु, एक ऐसी वस्तु जिसमें लोहे की मात्रा पाई जाती हो। अब इसमें पूछा है कि लोहा खनिज नहीं है मतलब जिसमें नहीं हो, तो ऑप्शन नंबर डी जो है टंगस्टन में लोहा नहीं होता है, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा क्षेत्र पेट्रोलियम का उत्पादक नहीं है? तो इनमें से बताना है आपको डिगबोई, असम, बॉम्बे, इनमें से आपको बताना है कि कौन सा नहीं है, ये आपको बताना है। देखिए डिगबोई असम में है, बिल्कुल ये है। बॉम्बे हाई मुंबई में है, ये भी यहाँ से भी जो है पेट्रोलियम निकलता है। और जो सी ऑप्शन है हमारे पास, सी ऑप्शन, यहाँ से नर्मदा नदी का डेल्टा जो है यहाँ से पेट्रोलियम का उत्पादन नहीं होता है, तो इस आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बाकी कृष्णा नदी का जो डेल्टा है वहाँ से भी पेट्रोलियम निकाला जाता है, ठीक है, यानी पेट्रोलियम का उत्पादक है ये भी जो कृष्णा नदी का डेल्टा है, तो ये इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में कौन सा एक देश प्राकृतिक गैस का एक प्रमुख उत्पादक नहीं है? ठीक है, इनमें से कौन सा देश है जो प्राकृतिक गैस का प्रमुख उत्पादक नहीं है, मतलब वहां पर प्राकृतिक गैस ज़्यादा मात्रा में नहीं पाई जाती है, ये आपको बताना है। तो हो जाएगा दक्षिण अफ्रीका, ऑप्शन नंबर ए। वहां पर प्राकृतिक गैस ज़्यादा मात्रा में नहीं पाई जाती, इसलिए उसको प्राकृतिक गैस का उत्पादक नहीं माना जाता, ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, नेक्स्ट है, चलिए आगे देखते हैं। भारत में ताजे पानी की झील निम्नलिखित में से कौन सी है? तो ताजे पानी की यहाँ पर पूछा गया है, बुलर झील को ताजे पानी की झील कहा जाता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, चलिए आगे देखते हैं। दाल देने वाले, दाल देने वाले पौधे को निम्नलिखित में से किस कुल या क्लास में रखा जाता है? जो दाल देने वाले पौधे होते हैं जैसे अरहर, तोर या फिर मटर, मटर भी दाल, इसकी भी दाल होती है, या जितने भी एटसेट्रा जितने भी दालें हैं उनके पौधों को किस क्लास यानी किस कुल में रखा जाता है, ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। तो इसको बोलते हैं लेग्यूमिनस, ठीक है, लेग्यूमिनेसी कुल में इसको रखा जाता है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया का उत्पादन या उत्पाद निम्नलिखित में से कौन सा है? जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया उसका उत्पाद कौन सा है? ऑप्शन नंबर सी ऑक्सीजन, ठीक है, ऑक्सीजन यानी उत्पाद का मतलब है कि क्या चीज़ जो प्रकाश संश्लेषण में क्या चीज़ हमें मिलती है, क्या चीज़ क्या प्रोडक्ट मिलता है, यानी क्या उत्पाद मिलता है, उसको बोलते हैं। तो ऑक्सीजन हमें पता है कि पेड़ जो है ऑक्सीजन छोड़ते हैं, यानी ऑक्सीजन हमारा क्या है, प्रोडक्ट है, ये मान सकते हैं आप। और CO2 वो ग्रहण करते हैं, यानी कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन को छोड़ते हैं, यानी ऑक्सीजन बनाते हैं। ठीक है, चलिए अब आगे देखते हैं। चलिए नेक्स्ट है, देखिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेस्पिरोमीटर से क्या मापा जाता है? रेस्पिरोमीटर से क्या मापा जाता है? खाने का स्वाद और गुणवत्ता। इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए रहेगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से एटीपी का कौन सा पूर्ण विस्तार है? एटीपी का पूर्ण विस्तार क्या है, ये पूछा गया है। इसमें आंसर रहेगा option number C, adenosine triphosphate. ठीक है, एटीपी का ये पूरा नाम है adenosine triphosphate, option number C. ठीक है, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट इसका आंसर रहेगा। आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट है, पौधों में द्वितीयक वृद्धि के निम्नलिखित में से कौन से ऊतक उत्तरदायी होते हैं? द्वितीयक द्वितीयक वृद्धि के लिए कौन से ऊतक होते हैं जो कि उत्तरदायी होते हैं? ऑप्शन नंबर बी, के इसको बोलते हैं कैम्बियम। ठीक है, कैम्बियम बोलते हैं उन ऊतकों को। आगे देखते हैं, चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण जंतु कोशिका और पादप कोशिका में अंतर पाया जाता है? जंतु कोशिका और पादप कोशिकाओं में जो अंतर पाया जाता है वो किस चीज़ की उपस्थिति के कारण, ऐसी उनमें कौन सी चीज़ होती है जिसमें जो उनमें डिफरेंस पैदा करती है? तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, कोशिका भित्ति। ठीक है, बी इसका राइट आंसर रहेगा। आगे देखते हैं, चलिए नेक्स्ट है हमारे पास, लोहे के फ्राइंग पैन की जंग खाए रोकने के लिए निम्न में से कौन सी विधियां उपयुक्त है? तो जंग से बचने के लिए, मतलब लोहे पे जंग लग जाता है आप जानते हैं, उससे बचने के लिए किस चीज़ का यहाँ पर यूज़ करते हैं जो फ्राई पैन होते हैं? तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, जस्ते जस्ता की कटिंग करना, सॉरी जस्ते की कोटिंग करना। तो जस्ते का यूज कर, किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी। एक मिनट एक मिनट एक मिनट, हाँ यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी ये है। ठीक है, जस्ते की कोटिंग करना, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। जंग से बचाता है ये।
चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, प्रकाश छोटे छोटे कणों से मिलकर बना है जिसे कहते हैं। तो प्रकाश जिस चीज़ से मिलकर बना है, जो जिन कणों से मिलकर बना है उसको बोलते हैं फोटोन, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर रहेगा। क्या बोलते हैं उसको? फोटोन। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन अर्धचालक नहीं है? अर्धचालक नहीं है ये पूछा गया है। आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, क्रिप्टन, ठीक है, ये अर्धचालक नहीं है। नेक्स्ट है, बाकी सब क्या है? अर्धचालक है। नेक्स्ट है, एक जूल में लगभग कितनी कैलोरी होती है? क्वेश्चन नंबर 78 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक जूल में होती है point two point, sorry, point two four, यानी पॉइंट चौबीस कैलोरी होती है एक जूल में, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है, मेगाबाइट में निम्न में से क्या मापा जाता है? मेगाबाइट, देखिए इनसे जो कंप्यूटर की जो मेमोरी होती है उससे पिछले प्रैक्टिस सेट में भी क्वेश्चन आया था और इसमें भी सेम क्वेश्चन है, मतलब मेमोरी से रिलेटेड है, क्वेश्चन सेम नहीं है लेकिन उसी टाइप का क्वेश्चन है। तो इसमें आपको बताना है कि जो मेगाबाइट है, मेग, मेगाबाइट का मतलब होता है एमबी, ठीक है। और ये किस चीज़ को क्या मापा जाता है? कंप्यूटर की, एक मिनट एक मिनट, <clears throat> स्मृति क्षमता। कंप्यूटर से तो एक ही एक ही दिया हुआ है यहाँ पर मेगाबाइट, तो यहाँ पर कंप्यूटर से रिलेटेड है तो यही कर देंगे हम स्मृति क्षमता। स्थान घेरती है, मतलब इसकी जो मेमोरी होती है ये, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। इस क्षमता भी बोल सकते हैं आप इसको, कंप्यूटर की स्मृति क्षमता, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा 79 का। ओके, चलिए आगे है, आधुनिक डिजिटल कंप्यूटर में किस सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है? जो आजकल के जो डिजिटल कंप्यूटर है उसमें किस सिद्धांत का प्रयोग करते हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन नंबर सी द्विआधारी अंक पद्धति, ठीक है, इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, यानी बाइनरी सिस्टम का प्रयोग इसमें किया जाता है। द्विआधारी मतलब बाइनरी सिस्टम, अंक पद्धति मतलब सिस्टम, तो बाइनरी सिस्टम का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है। <clears throat> चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है, हम्म एपच के इलाज के लिए निम्न प्रकार की दवाओं का प्रयोग किया जाता है। एपच के इलाज के लिए कौन सी, इनमें से कौन सी दवाओं का प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर 81 में आंसर रहेगा आपका ऑप्शन नंबर सी, एंटीसेप्टिक, ठीक है, रोगाणुनाधक, सॉरी रोगाणुरोधी जो दवाई होती है उसका प्रयोग करते हैं एपच के इलाज के लिए। नेक्स्ट है, कृंतकनाशी के रूप में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो कृंतकनाशी के लिए option number B zinc sulphide का प्रयोग करते हैं। तो ये क्वेश्चन आप डायरेक्ट भी याद कर रख सकते हो, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है, ये अच्छा क्वेश्चन है, अम्ल ऐसा पदार्थ है, ये आपको बताना है। तो अम्ल इनमें से कैसा पदार्थ है ये आपको बताना है, इसका आंसर आपको बताना है क्या रहेगा, ठीक है, 83। तो देखिए अम्ल स्वाद में खट्टा होता है, बिल्कुल सही बात है ये। दूसरा है लाल लिटमस पत्र को नीले में बदल देता है, यानी लाल लिटमस पेपर को नीला कर देता है, क्या ये बात सही है या फिर ये गलत है? तो बिल्कुल सही बात है ये, सॉरी ये जो है सही बात नहीं है, ये इसका काम होता है नीले लिटमस को लाल कर देना, ठीक है। जो अम्ल होता है ये नीले को लाल करता है, नीले को लाल करता है, और जो क्षार होता है क्षार, ठीक है, वो लाल को नीला करता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, दोनों चीज़ों में डिफरेंट पता होना चाहिए। अम्ल नीले को लाल करता है, क्षार लाल को नीला कर देता है, लेकिन जो अम्ल होता है वो स्वाद में खट्टा होता है, यानी इसमें केवल पहला ही ऑप्शन ठीक है, और इस प्रकार से यानी ए आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। तो इतनी बात आपको ध्यान रखनी है, यहाँ से क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, बार-बार आते रहते हैं, ठीक है। चलिए, और ये जो अम्ल जो होते हैं वो हाइड्रोजन आयन देते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन ये भी पूछा जा, जाता है कि हाइड्रोजन निम्नलिखित में से कौन प्रदान करते हैं, या ये मतलब कौन देता है, तो H प्लस आयन देते हैं ये, ठीक है। हाइड्रोजन आयन मतलब H प्लस आयन। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो ये आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही नहीं है। इधर एक स्रोत लिखा हुआ है, इसमें अम्ल लिखा हुआ है कि किसमें कौन सा अम्ल पाया जाता है, ठीक है, ये आपको बताना है। तो सिरके में केवल यहाँ पर इमली में साइट्रिक अम्ल, ठीक है, इमली में पाया जाता है साइट्रिक अम्ल, ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, देखिए सिरके में एसिटिक एसिड पाया जाता है, ठीक है, एसिटिक एसिटिक अम्ल होता है, और दही में आपका लैक्टिक अम्ल होता है, इमली में साइट्रिक अम्ल नहीं होता है, यानी यहाँ पर ये गलत है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, ठीक है। लेकिन इस इस क्वेश्चन में थोड़ा सा मुझे कन्फ्यूजन लग रहा है, क्योंकि साइट्रिक अम्ल खट्टे पदार्थों में होता है, इमली भी खट्टी होती है, तो इसमें आप थोड़ा सा कन्फ्यूजन लग रहा है, एक बार चेक कर लेना, मैंने इसको इसको मतलब सर्च नहीं किया। चलिए आगे देखते हैं हम।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक बार इसको देख लेंगे और मैं कमेंट में आपको बता दूंगा, ठीक है, कमेंट आप चेक कर लेना। चलिए अब आगे देखते हैं हम अगला क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा एक ऊर्जा बचत में सबसे अधिक सहायक है? एनर्जी यानी ऊर्जा, बिजली की बचत कौन सी चीज़ करती है इनमें से सबसे ज़्यादा कौन सी उपयोगी है? आंसर रहेगा एलईडी बल्ब। आजकल क्या है, सब घरों में यूज़ करते हैं एलईडी बल्ब, और इतने ज़्यादा ये लाइट मतलब उत्पन्न करते हैं, प्रकाश उत्पन्न करते हैं, लेकिन उतनी ज़्यादा ये लाइट जो है खर्च नहीं होती इनसे, ज़्यादा लाइट खर्च नहीं होती, लेकिन इनका जो प्रकाश है वो काफ़ी तेज़ होता है। एलईडी बल्ब का सबके घरों में यूज होते हैं नॉर्मली, ठीक है। और एलईडी बल्ब की जो एलईडी की जो फुल फॉर्म होती है ये क्या होती है? एलईडी का मतलब क्या है? इसका मतलब है लाइट, एलईडी का मतलब है light emitting diode, light emitting diode, ठीक है, ये इसका मीनिंग होता है। तो इसका मतलब आपको पता ही पता चल गया क्या होता है, लाइट इमिटिंग डायोड। चलिए अब आगे देखते हैं। नेक्स्ट है, अगला हमारा क्वेश्चन है, भारत और अन्य जगहों पर बायोमास डैश से प्राप्त किया जाता है। भारत में और अन्य जगहों पर भी बायोमास ये किस चीज़ से प्राप्त किया जाता है? इसका आंसर रहेगा कि ये मूंगफली के छिलकों से भी प्राप्त करते हैं, गन्ने से, गन्ने की खोई से, और चावल के छिलके होते हैं उससे भी, और यानी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा, सभी विकल्प, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट है, अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य क्या था? अंत्योदय कार्यक्रम का उद्देश्य था गरीबों में सबसे गरीब की सहायता करना। जो गरीब लोग हैं उनमें सबसे जो गरीब है उनकी सहायता करना इसका उद्देश्य था, तो सी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, चेलैया समिति किस क्षेत्र की जांच हेतु गठित की गई थी? तो चेलैया समिति का गठन किया गया था किस क्षेत्र की जांच के लिए किया गया था? ऑप्शन नंबर सी यानी टैक्स की जांच के लिए इसका गठन किया गया था। आगे देखते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, सी वी रमन ने सन 1928 में रमन प्रभाव की खोज की, जिसका संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से है? तो रमन जो सी वी रमन का जो संबंध था वो भौतिकी से था, और ये जो रमन प्रभाव है ये है प्रकाश से रिलेटेड, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। द्रोणाचार्य सम्मान डैश को दिया जाता है। तो द्रोणाचार्य सम्मान किस व्यक्ति को दिया जाता है या किस क्षेत्र में या किस किन खिलाड़ियों को दिया जाता है, ये आपको बताना है। द्रोणाचार्य सम्मान किसको दिया जाता है? आप जानते हैं प्रशिक्षकों को, यानी टीचर्स को, जो मतलब सिखाते हैं उनको, ठीक है, जो प्रशिक्षण हो, आ, करते हैं या जो मतलब खेल कूद की जो शिक्षा देते हैं, ठीक है, उनको दिया जाता है ये, उन प्रशिक्षकों को। नेक्स्ट है, ओलंपिक की व्यक्तिगत स्पर्धा में कोई मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? ओलंपिक के व्यक्तिगत जो स्पर्धा में किसने मेडल जीता है, जो महिला, मतलब उसका नाम बताना है आपको, किसने, कौन है ऐसी महिला जिसने ये जीता है, ठीक है। तो इसका नाम है कर्णम मल्लेश्वरी। इनका क्या नाम है? कर्णम मल्लेश्वरी, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर रहेगा। और आगे बढ़ते हैं, जल्दी से फटाफट से देख लेते हैं सारे क्वेश्चन को एक बार, मतलब जल्दी से। नेक्स्ट है, कुचिपुड़ी शास्त्रीय नृत्य का एक रूप भारत के किस राज्य से है? तो कुचिपुड़ी जो शास्त्रीय नृत्य है ये आंध्र प्रदेश से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर रहेगा। आगे देखते हैं, नेक्स्ट है हमारे पास, चलिए नेक्स्ट है, मुगल गार्डन राष्ट्रपति भवन भारत के राष्ट्रपति का अधिकार सॉरी आधिकारिक निवास है। राष्ट्रपति जो भवन है उसमें राष्ट्रपति रहते हैं, ऑब्वियसली बात है। हर साल जनता के लिए खोल दिया जाता है, तो जनता के लिए भी खुलता है ये, लेकिन कब, ये कब खुलता है ये आपको बताना है कि जनता के लिए इसको कब खोला जाता है। फरवरी और मार्च में, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से किन्हें नोबेल पुरस्कार नहीं मिला? नोबेल पुरस्कार से आपका एक क्वेश्चन आना ही आना है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है कि इनमें से कौन है जिनको नोबेल प्राइज़ नहीं मिला, ठीक है। तो एक एक करके हमें यहाँ पर बात करनी है कि किस किस को नहीं मिला। सबसे पहले हम बात करते हैं, देखिए कैलाश सत्यार्थी, कैलाश सत्यार्थी की अगर मैं बात, आंसर है option number A, Pandit Jawaharlal Nehru को नोबेल पुरस्कार नहीं दिया गया। लेकिन देखिए कैलाश सत्यार्थी को 2014 में सॉरी 2014 में शांति के क्षेत्र में, ठीक है, इनको दिया गया था कैलाश सत्यार्थी को, ठीक है। मदर टेरेसा को, मदर टेरेसा को मिला था आपका उन्नीस सौ नवासी में, ठीक है, और ये भी शांति के क्षेत्र में मिला था इनको, ये भी आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात करते हैं डॉक्टर एच सी खुराना, ठीक है, यानी डॉक्टर हरगोविंद खुराना, ये चिकित्सा से संबंधित है, इनको जो मिला था नोबेल पुरस्कार, और ये कब मिला था इनको? उन्नीस सौ अड़सठ में, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया तीनों, इनको 2014 में कैलाश सत्यार्थी को शांति के क्षेत्र में, मदर टेरेसा को उन्नीस सौ उनासी में यानी 1979 में शांति के क्षेत्र में, हरगोविंद खुराना को चिकित्सा के क्षेत्र में उन्नीस सौ अड़सठ में मिला था, ठीक है। तो इसका आंसर क्या रहेगा? जवाहरलाल नेहरू के इनको नोबेल पुरस्कार नहीं मिला। आगे बढ़ते हैं, चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से गोल्डमैन पुरस्कार किससे संबंधित है? गोल्डमैन पुरस्कार का संबंध आपको बताना है किससे संबंधित है। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, यानी पर्यावरण, ठीक है, एनवायरनमेंट से रिलेटेड है गोल्डमैन पुरस्कार। ओके, तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये जो पुरस्कार दिया जाता है ये पृथ्वी दिवस के अवसर पर, ठीक है, जो पृथ्वी दिवस होता है और पृथ्वी दिवस उस अवसर पर ये दिया जाता है, यानी इस दिन ये प्रदान किए जाते हैं। और पृथ्वी दिवस आप जानते हैं कब आता है? बाईस अप्रैल को, ठीक है, बाईस अप्रैल को ये आता है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये जो पुरस्कार देता है वो सैन फ्रांसिस्को की गोल्डमैन पर्यावरण फाउंडेशन है, उसके द्वारा ये दिया जाता है, ठीक है, हर वर्ष। तो ये आपको ध्यान रखना है इतनी बातें। आगे है my journey transforming dreams into sorry actions नामक पुस्तक के लेखक कौन है, यानी ये पुस्तक किसने लिखी है। तो ये करंट से रिलेटेड क्वेश्चन था, इसका आंसर रहेगा, सॉरी करंट का नहीं था ये क्वेश्चन, इसका आंसर है माय जर्नी के लेखक कौन है? Doctor A P J Abdul Kalam. तो ये जो बुक से रिलेटेड क्वेश्चन है ये करंट के भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो जो करंट में फेमस बुक होती है वहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक। और जो जो पुरानी बुक्स हैं, जो फेमस बुक्स हैं लेखक द्वारा लिखी गई है, वहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो दोनों तरह से क्वेश्चन आते हैं बुक से रिलेटेड। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, देखिए मई 2017 में भारत ने किस देश के साथ भारतीय कौशल विकास अधिकारी और क्लस्टर प्रबंधकों के प्रशिक्षण की सुविधा के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किया? तो ये किस देश के साथ किया था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जर्मनी के साथ। नेक्स्ट है, सार्क का पहला शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था? सार्क के बारे में आपको पता होना चाहिए, अच्छे से डिटेल में पढ़ना इसके बारे में कि इसका पहला शिखर सम्मेलन कहाँ हुआ था। ये हुआ था ढाका में। और ढाका क्या है? बांग्लादेश की, सॉरी बांग्लादेश की राजधानी, बांग्लादेश की राजधानी ढाका में ये हुआ था। और ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और अट्ठारह सौ सॉरी उन्नीस सौ पचासी में ये पहला सम्मेलन हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट है हमारे पास लास्ट क्वेश्चन है, देखिए पाकिस्तान की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी, ये आपसे पूछा गया है। तो पाकिस्तान की पहली महिला प्रधानमंत्री थी बेनजीर भुट्टो, यानी ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है हमारे पास लास्ट क्वेश्चन, भारत की गंडक नामक नदी को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो इसका नाम है ऑप्शन नंबर सी, नारायणी नदी के नाम से इसको जाना जाता है। तो इस प्रकार से हमने 50 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और इसी तरह से मैं सीरीज जो है लाता रहूँगा। इंग्लिश की भी जो है जल्द ही स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। साथ में आपकी रीजनिंग, ठीक है, रीजनिंग की भी पहला प्रैक्टिस सेट हो चुका है, वो भी आप देख सकते हैं। तो ये सारी सीरीज मैं आपको कराऊंगा प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। और साथ में मैं आपको कुछ जो कंटेंट है वो प्रोवाइड कराऊंगा, एग्ज़ाम तक मैं आपको करा दूंगा, अभी उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.